हेलो दोस्तों हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यूरीन रोपने से आंको क्या-क्या खत्रे हो सकते हैं दोस्तों यूरीन के द्वारा हमारे श्रीर से सभी परकार के विशाप्पदार्थ बहार निकल जाते है जिससे हमारा श्रीर हमेशा स्वास्त रहता है इसलिए डॉक्टर्स भी ये सला देते हैं कि जादा पानी पीओ जादा पानी पीने से जो हमारे श्रीर के विशाप्पदार्थ हैं वो आसानी से बहार निकल जाते हैं पर कई लोग यूरीन आने पर काफी देर तक उसे रोप कर रखते हैं पर दोस्तों क्या आप जानते हैं कि यूरीन को कभी नहीं रोपना चाहिए अगर आप यूरीन को रोके रखते हैं तो आपकी सहत पर इससे बहुत बुरा असर पढ़ सकता है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको यूरीन को रोपने के कुछ ऐसे नुक जूद विशाले पदार्थ बाहर नहीं निकल पातें जिससे आपको यूरिनरी इंफेक्शन होने का खत्रा रहता है कभी-कभी यूरीन को रोखने के कारण ब्लैडर में सूजन हो जाती है जिसके कारण यूरीन के वक्त तेज दर्द होता है ज्यादा देर तक यूरीन को विशाले पदार्थ होते हैं जिनका श्रीर में रहना हानिकारक होता है पर अगर आप यूरीन को देर तक रोख कर रखते हैं तो इससे यह विशाले तह तो आपकी किड़नी के आसपास जमा हो जाते हैं जिसके कारण कभी-कभी किड़नी में पत्री भी हो जाती है तो दोस् हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेर जरू कीजिए साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू